सो हेलो एवरीवन, तो जैसा कि आप सभी को पता है कि SSC GD 2024 का notification आउट हो चुका है लगभग छब्बीस हज़ार पदों पर। काफ़ी सारे कैंडिडेट्स फॉर्म फिल करना स्टार्ट कर चुके हैं, काफ़ी सारे कैंडिडेट्स करने वाले हैं, लेकिन उन लोगों के मन में डाउट ये ज़रूर होगा कि इस बार अगर उनको SSC GD 2024 का एग्ज़ाम क्लियर करना है तो आखिर उनको कितना मार्क्स जो है अ, मतलब लाना होगा ताकि उनका एग्ज़ाम जो है क्लियर हो सके। आप सभी को मैं बता दूँ 160 नंबर का टोटल आपका एग्जामिनेशन होने वाला है। आपका जो है हर एक सेक्शन से मतलब 20-20 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, चार सेक्शंस रहेंगे, मैथ, रीजनिंग, इंग्लिश या हिंदी और जीके का, ठीक है। तो 20-20 क्वेश्चन सभी से पूछे जाएंगे, तो टोटल आपका 80 क्वेश्चन 160 मार्क्स का पूछा जाएगा। तो उस 160 मार्क्स में से टोटल आपको कितना मार्क्स लाना होगा फ्रेंड्स, कैटेगरी वाइज मैं आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, ताकि अगर आप इस बार टारगेट लेकर के चल रहे हैं कि SSC GD को क्लियर करना है इस बार, तो आखिर आपको कितने मार्क्स का टारगेट लेकर के चलना होगा। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, कैटेगरी वाइज बात करेंगे फ्रेंड्स, तो आप इस वीडियो को कंप्लीट जरूर देखिएगा। हालांकि दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो आपका मार्क्स होता है वो आपका कैटेगरी वाइज तो आता ही है, साथ ही साथ ये स्टेट वाइज आपका डिसाइड होता है एंड उसमें भी पोस्ट वाइज आपका आता है। जैसे सी ए पी एफ का अलग आता है, उसके बाद आपका मतलब बहुत तरह का पोस्ट होता है, बी एस एफ भी होता है, तो सबका अलग अलग आपका कट ऑफ जाता है फ्रेंड्स, ठीक है। लेकिन एक ओवरऑल मैं आपको बताऊंगा कि इतना मार्क्स आपको लेकर के जो है टारगेट लेकर के चलना होगा, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में डिटेल में बताने वाले हैं, तो आप इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं SSC GD constable 2024 exam के लिए बेहतरीन बुक के बारे में, जो कि चक्षु प्रकाशन के द्वारा जारी किया जाता है। ये बेसिकली आपका एक स्टडी गाइड होने वाला है फ्रेंड, जिसमें कि SSC GD 2023 का जो भी सिलेबस है, जैसे कि आपका मैथ हो गया, रीजनिंग हो गया, हिंदी इंग्लिश हो गया, सारा का सारा इसमें सिलेबस जो है आपका कवर किया गया है। और इस बुक की खासियत ये है कि इस बुक में आपको जो है 2800 से भी ज़्यादा एमसीक्यूज टाइप क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। इसके साथ साथ आपको 5 सॉल्व पेपर भी देखने को मिलेंगे। इसमें आपका प्रीवियस ईयर का पेपर भी इंक्लूड रहने वाला है। कंटेंट की बात करें कि किस तरीके से आपका कंटेंट रहेगा फ्रेंड्स इसमें, तो आप देख सकते हैं, थोड़ा सा मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले मैं आपको प्रीवियस ईयर पेपर दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पर इसका जो कंटेंट है वो दिया गया है कि इसमें आपको सबसे पहले 3 आपको प्रीवियस ईयर पेपर मिलेंगे विथ सॉल्यूशन, ठीक है। एंड इसके बाद जो भी आपका सिलेबस है, रीजनिंग हो गया, करंट अफेयर हो गया, जीके हो गया, इंग्लिश हो गया, ठीक है, सारा का सारा आपको इसमें देखने को मिल जाएगा। मैं आपको थोड़ा सा दिखा देता हूँ ताकि आपको एक आइडिया मिल जाए। देखिए किस तरीके से आपका जो प्रीवियस ईयर पेपर है, जैसे कि यहाँ पर 10/1/2023 को जो पेपर हुआ था फ्रेंड्स शिफ्ट 1 में, ये उसका पेपर है एंड इसका सॉल्यूशन भी आपको देखने को मिल जाएगा फ्रेंड्स। एंड बात करें कि कंटेंट किस तरीके से रहेगा, आपका जो चैप्टर किस तरीके से रहेगा, जैसे मान के चलिए कि रीजनिंग का कोई एक चैप्टर है, जैसे समरूपता है, ठीक है, एनालॉजीज, तो सबसे पहले आपको उस चैप्टर का यहाँ पर जो है जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो आपको देखने को मिलेगा। इसके साथ साथ आपको जो है नीचे आपको उस चैप्टर से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस हैं इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से, सारे के सारे क्वेश्चंस आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। एंड अच्छी बात यह है कि इसमें आपको सॉल्यूशन भी देखने को मिलेगा विथ एक्सप्लेनेशन। कुल मिलाकर के ये बुक आप सभी के लिए बेहतरीन हो जाता है। एंड दोस्तों गाइड के साथ साथ ये जो है प्रैक्टिस सेट भी जारी करते हैं, जिसको आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। इसमें आपको, इसमें भी आपको 11 सॉल्व पेपर्स देखने को मिलेंगे, 20 प्रैक्टिस सेट देखने को मिलेंगे, एंड साथ ही साथ तैंतीस सौ से भी ज़्यादा ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस मिल जाएंगे आपको, ठीक है, जिसको आप बना सकते हैं और अपना प्रिपरेशन को एक अच्छा लेवल तक पहुंचा सकते हैं फ्रेंड्स। तो दोनों ही बुक आपके लिए हेल्पफुल हो सकता है, तो आप चाहे तो दोनों ही बुक को परचेज कर सकते हैं। आप इसे अपने ऑफलाइन मार्केट में या फिर ऑनलाइन आप हमारे लिंक से आप परचेज कर सकते हैं। इसको परचेज करने का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप वहाँ से इसको परचेज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम लोग बात करते हैं कि कैटेगरी वाइज कितना आपका कटऑफ जा सकता है मेल और फीमेल का। सबसे पहले दोस्तों हम लोग बात करेंगे मेल के लिए। तो देखिए फ्रेंड्स, मेल के लिए ये है, और ये जो भी मैंने कट ऑफ डिसाइड किया फ्रेंड्स, पिछले साल का जो आपका एग्जामिनेशन हुआ था, पिछले साल मैं आपको बता दूँ लगभग पचास हज़ार पदों पर जो है आपका आवेदन हुआ था, मतलब पचास हज़ार पदों के लिए जो है आपका वैकेंसी था, ठीक है। हालांकि पहले ये आपका पच्चीस हज़ार ही था, लेकिन बाद में इस वैकेंसी को बढ़ा करके पचास हज़ार तक तक कर दिया गया था। इस बार भी आपका सेम सिचुएशन होने वाला है फ्रेंड्स। अभी करंट में छब्बीस हज़ार आपका वैकेंसी है फ्रेंड्स, ठीक है, लेकिन आगे चलते चलते ये वैकेंसी आपकी बढ़ जाएगी, तो आपको बेझिझक फॉर्म को फिल करना है। आगे चल के ये वैकेंसी जो है हंड्रेड परसेंट बढ़ने वाली है, ठीक है। तो उस केस में दोस्तों आ, मैं बता बात कर रहा हूँ मेल कैंडिडेट्स के लिए जहाँ पर क्या कटऑफ जा सकता है फ्रेंड्स, कितना मतलब आपको टारगेट लेकर के चलना होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं। अब आपको लग रहा होगा कि ये हाई कटऑफ है, जी नहीं दोस्तों, हाई कटऑफ नहीं है, पिछले साल की अपेक्षा जो है यहाँ पर है। पिछले साल पचास हज़ार वैकेंसी था फ्रेंड्स, तब इतना आपका कटऑफ गया था। तो इस बार देखिए छब्बीस हज़ार वैकेंसी है, ज़्यादा बढ़ेगा तो ये हो सकता है चालीस पैंतालीस हज़ार तक जाए, ठीक है। तो उसमें आपका इतना कटऑफ जा सकता है फ्रेंड्स, ठीक है। यूआर के लिए देखिए बात करें तो 145 प्लस का टारगेट आपको लेकर के चलना होगा अगर आपको जीडी 2024 का एग्जाम क्लियर करना है तो, ठीक है, यूआर के लिए। ओबीसी का भी सेम कटऑफ जाता है, यूआर और ओबीसी में ज़्यादा कुछ फ़र्क देखने को नहीं मिलता है, इसलिए दोनों ही कैटेगरी को 145 प्लस का टारगेट लेकर के चलना होगा आउट ऑफ 160 मार्क्स, ठीक है। एससी के लिए 125 प्लस है, एसटी के लिए भी 125 प्लस है, एंड जो ईडब्ल्यूएस यानी कि इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन, उनके लिए भी 140 प्लस का टारगेट लेकर के चलना होगा, ठीक है। तो ये मैंने बताया फीमेल मतलब मेल कैंडिडेट्स के लिए, मेल के लिए इतना टारगेट लेकर के चलना होगा अगर आपको एग्जाम को क्लियर करना है तो, ठीक है। उसके बाद चलिए हम लोग बात करते हैं फीमेल के लिए। तो फीमेल के लिए कितना जा सकता है फ्रेंड्स, तो फीमेल के लिए भी यहाँ पर बताया गया है कि जो यूआर कैटेगरी कैटेगरी है उनके लिए 135 प्लस का टारगेट लेकर के चलना होगा, ओबीसी के लिए 130 प्लस का, एससी के लिए 120 प्लस का, एसटी के लिए 120 प्लस का, ईडब्ल्यूएस के लिए 125 प्लस का टारगेट लेकर के चलना होगा, तब जाके जीडी 2024 का एग्जाम आपका क्लियर हो सकता है फ्रेंड्स, ठीक है। तो इतना आपको टारगेट लेकर के चलना होगा। और कट ऑफ लग रहा होगा काफ़ी सारे कैंडिडेट्स को कि हाई है, तो ये हाई नहीं है फ्रेंड्स, पिछले साल की अपेक्षा बात की जाए तो कट ऑफ आपका इतना जाना तय है, ठीक है। इसलिए आपको इतना ज़्यादा का टारगेट लेकर के चलना होगा। बाकी अभी आपके पास टाइम बहुत ही ज़्यादा है फ्रेंड्स, आपका मार्च में एग्ज़ाम हो सकता है, फरवरी के लास्ट या फिर मार्च में आपको होने वाला है, तो अभी आपके पास टाइम है। अभी तो नवंबर ही ख़त्म हुआ है, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, लगभग तीन महीने तो टोटल आपके पास टाइम बचा हुआ है। अगर आप अभी से ही प्रिपरेशन स्टार्ट करते हैं तो आपका कंप्लीट हो जाएगा फ्रेंड्स सिलेबस, ठीक है। तो इसीलिए आप लोग फटाफट से बिना देरी किए हुए प्रिपरेशन को स्टार्ट कीजिए। और जो मैंने आपको बुक बताया चक्षु प्रकाशन का, आप उसकी मदद ज़रूर लीजिएगा, काफ़ी हेल्पफुल बुक आपके लिए हो सकता है। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को हम लोग यहीं पर रखते हैं। बाकी हम लोग जीडी से रिलेटेड और भी आगे वीडियो लाते रहेंगे, तो आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा ताकि हर एक वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे। तो दोस्तों मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।